नमस्कार बच्चों। बच्चों, हमने पिछ, पिछली वीडियो में हम लट लकार कर रहे थे। मैंने तुम्हें बताया था कि हिंदी के काल शब्द को Sanskrit में लकार कहते हैं। लकार क्या है? तीन प्रकार के हैं। लट लकार, लंग लकार और लिट लकार। लट लकार को हम बोलते हैं वर्तमान काल, लिट लकार को भविष्यत काल और लंग लकार को भूतकाल। ठीक है? तो आज जो हम लट लकार हम कर रहे थे, हमने इसके प्रत्यय किए थे। प्रत्यय आपको एक बार फिर से मैं बता दे रही हूँ ओरल कि ती, ता, अंति, सी, थ थ, आमी, आवह, आमा। हमने इसमें जो है दो धातुएँ हमने की थी, पट धातु और धाव धातु। और मैंने ये भी बताया था कि पट धातु और धाव धातु को किस प्रकार से हम जो है इसके प्रत्यय के साथ करते हैं कि प्रत्यय लगाया हमने और फिर उसको धातु को आगे लगा दिया। तो अगर हमें फॉर्मूला याद है, प्रत्यय याद है, तो हमारी कोई भी धातु जो है गलत नहीं हो सकती। हम याद रट्टा लगाने की ज़रूरत नहीं है, हम जो है आसानी से उसको लिख सकते हैं समझ से। तो इसलिए सबसे पहली बात यह है कि आप बच्चों को प्रत्यय को अच्छे से याद करना है, लिखने का अभ्यास करना है और इसमें आपने ध्यान देना है कि कहाँ पर विसर्गें लगी, कहाँ पर जो है हलंत लगे। तो आज हम लट लकार के आगे की धातुएँ करेंगे। हम हम टोटल पांच धातुएँ करेंगे। पांच धातुओं में तुम्हें जो है अच्छी तरह से आ जाएगी कि उसी की तरह से अन्य धातुएं भी, धातुएं बहुत तरह की होती हैं, बहुत होती हैं। मैं सिर्फ आपको पांच बता रही हूँ, जिसमें से दो जो धातु वो अपना रूप बदल लेती हैं। जैसे जो है पट, धाव, ये धातु जो है अपना रूप नहीं बदलती, इनका अर्थ जो है सेम रहता है। लेकिन जैसे भू और गम, ये दोनों बदलती हैं। भू भव में बदल जाती है, गम गच्छ में बदल जाती है। तो उसका भी मैं आपको बताने जा रही हूँ, ताकि जो है अगर आपको ऐसे आती हैं दोनों धातुएं, दोनों तरह से आपको करनी आ जाए कि एक तो बदलती है अपना रूप और दूसरा नहीं बदलने वाली। अब जो है हमने टोटल हमने पांच धातुएं करनी है। मैं नाम उनके जैसे पट धातु, पट धातु है ना, फिर धाव, फिर तीसरी हम करेंगे गम और चौथी करेंगे हम चार पट है भू। भू जो है हमारी धातु ये क्या है, भव में बदल जाती है। भू किसमें बदलती है, भव में। किसमें बदल जाती है, भव में, है ना, भव में बदल जाएगी भू भव। गम किसमें बदलेगी, गच्छ। अब इनके अर्थ भी मैं बता रही हूँ आपको। पठ पढ़ना, धाव दौड़ना, और गम जाना और भू होना। हमने दो धातुएँ कर ली थी, दो धातुएँ की थी हमने, प्रत्यय कर लिए थे। अब मैं गम धातु बता रही हूँ आपको। सबसे पहले अब गम धातु, गम धातु को लिखने के लिए गम धातु ये किसमें बदल जाती है? गच्छ में। किसमें बदलती है? गच्छ में। गच्छ मीन्स जाना। ठीक है, अब उसी तरह से हमने यहाँ पर चार बॉक्स बनाएँगे। पहले पुरुष ऑब्लिक वचन, फिर एक वचन, दूसरा आएगा द्विवचन, और ये बहुवचन। ठीक है, ये हमने चार बॉक्स बना ली। अब इसको भी लिखने के लिए हमने पुरुष पहले लिख लेंगे। यहाँ पर पहले पुरुष लिखेंगे, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और तीसरा है उत्तम पुरुष। ठीक है, ये हमने पहले लिख लिया। अब सबसे बड़ी बात यह है कि सबसे पहले आप जो है हमने गम का है, गच्छ में चलेगी, लेकिन इससे पहले हम जो है इसमें प्रत्यय पहले लगा लेते हैं। ती, तह, अंति। बताया था अंति को ऐसे लिखेंगे आप। फिर मध्यम पुरुष में क्या है? सी, थह, थ। फिर उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष में आमी, आ मी, आवह, आ आवह। मात्रा मात्रा डालिया हमने, आमह, आमह।
ठीक? अब हमने इसमें पहले हमने क्या लगा दिए? ये प्रत्यय लगे दिए। ती, तह, अंति, मध्यम पुरुष में सी, थ थ और उत्तम पुरुष में आमी, आवह, आमह। अ जो है साइलेंट है, अ को हम उसमें लगाते हैं, प्रत्यय में लिखते समय लगाते हैं, लेकिन यहाँ पर जब हम प्रयोग करते हैं तो अ जो है कट जाता है, आ आ की मात्रा रह जाती है। ठीक है? अब गम जो है धातु किसमें बदल दी? गच में। तो गच में मैंने आपको बताया कि गच में छ हम जब धातु को प्रयोग करते हैं तो क्या हट जाता है? हलंत हट जाता है। तो अब यहाँ पर हम पहले लिखेंगे गच। क्या बन जाएगा ये शब्द? गच्छति। हो गया? अब सबके आगे हमने गच गच लगाते जाना है। गच्छतः, गच्छन्ति, गच्छ, गच्छन्ति। हो गया? गच्छति, गच्छत, गच्छन्ति। सिर्फ हमने क्या लगाया आगे? गच्छ गच्छ सब में लगाते चले। ती, तह, अंति, ये तो हमारे क्या लगे हुए हैं? प्रत्यय लगे हुए हैं, ये ऐसे ही लगे। अब क्या यहाँ पर भी हमने मध्यम पुरुष में भी गच्छ आगे लगा देंगे, गच्छसी, गच्छत। अब इसमें भी गच्छ लगाएंगे हम, गच्छथ, गच्छथ, इसमें भी हमने गच्छ लगा देना आगे। ठीक है, हो गया। अब इसके बाद जो है हमने क्या करना है कि आम, यहाँ पर भी उत्तम पुरुष में भी हमने गच्छ को लगा देना है आगे। क्या बन गया? गच्छामि, आमी। अब यहाँ पर भी गच्छावह आएगा, गच्छ आगे धातु लगा देनी है। यहाँ पर भी गच्छ धातु को हमने आगे लगा देना है, गच्छामः। तो कितना आसान हो गया, देखो हो गया ना आसान। सिर्फ हमने प्रत्यय पहले से लगा दिए है ना, और आगे जो हमने धातु को किसको लगाया? गच्छ को लगाया। लेकिन याद क्या रखना है आपने कि इसमें नीचे हलंत नहीं लगेगा। ये धातु जब हम लिखते हैं तो तभी हम इसका प्रयोग करते हैं। और धातु का जो चिन्ह जो है इसको हम ऐसे भी लगाते हैं, धातु, इसका अर्थ क्या होता है? ये राइट का चिन्ह जो है ये धातु, इसको धातु बोलते हैं। ठीक है, तो हम इसके आगे भी जैसे ऐसे लगाया तो इसका मतलब क्या है? धातु है ये, इसका अर्थ क्या है? धातु। ठीक है, तो ये धातु गम धातु गच्छ में बदल गई। ती तह अंति हमने प्रत्यय लगाया, सी थह थ, आमी आवह आमह। हमने इसको प्रथम पुरुष में गच्छ का कर दिया, गच्छति, गच्छतः, गच्छन्ति, गच्छसि, गच्छथ, गच्छथः, गच्छथ, गच्छामि, गच्छावह, गच्छामः।
हो गया क्लियर? अब इसी तरह से अब मैं जो है नेक्स्ट आपको बता रही हूँ मैं बच्चों कि नेक्स्ट धातु जो हमारी क्या है कि मैंने आपको बताई थी भू। मैं भू को यहीं पर लिख के दे रही हूँ, लेकिन मैंने आपको जो है धातु में भू में, भू किसमें बदल रही है? भव में। किसमें बदलती है? भव, है ना, भव में बदलती है। भव का क्या अर्थ है? होना, भव होना। अब मैं एक वचन बहुवचन नहीं लिख रही हूँ ऊपर, और मैं सीधे ही इसको क्या कर रही हूँ आपके सुविधा के लिए कि जल्दी से आपका काम हो जाए। तो यहाँ पर अब भू को हमने भव देना है। भव को जैसे हमने पढ़ा, इसमें ध्यान देना है कि इसी तरह से आपने धातु को लिखना है, ठीक है। धातु को क्या करोगे आप लिखोगे? धातु को लिखने के लिए आपने सबसे पहले भू धातु लिखी है, भू का भव होना। अब मैं इसको लिखती हूँ तो जो है आपको ये जो धातु जो है मैं भव की ये कल करवाऊंगी, लेकिन इसमें एक और धातु कर लीजिए आप फिफ्थ वाली, वो कौन सी धातु है? खाद। खाद, खाद का क्या अर्थ होता है? खाना। क्या है? खाना, ठीक है। एक धातु हम ये करेंगे। तो इस तरह से आपको बच्चों पता चल गया कि आपकी कौन कौन सी धातु होंगी इस टर्म में। पठ, धाव, गम, भू और खाद, पांच धातुएं आपने करेंगे। पांच में इनके जो है मैंने अर्थ भी बताया, पठ पढ़ना, धाव दौड़ना, गम गच में बदलती है जाना, भू किस में बदलती है? भव में बदलती है होना। खाद धातु नहीं बदलती, खाद का खाना, ठीक है। तो आज हमने एक ही धातु हम कर पाए, कल हम नेक्स्ट अगली करेंगे दो धातुएं भू और खाद। तो कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार बच्चों।